Hello ladies and gentleman, welcome back to my YouTube channel NCC army wing. तो आज की इस वीडियो में हम अपने नेक्स्ट Chapter observation, camouflage और concealment के ऊपर डिस्कशन करेंगे। लास्ट वीडियो में हमने indication of landmark, types of grounds पे डिस्कशन किया था। ये अगेन बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है, इसमें हम दो तीन चीज़ें बड़ी इंपॉर्टेंट डिस्कस करने वाले हैं, वो camouflage, concealment, cover, types of cover. Okay, जैसे कि हमने लास्ट वीडियो में भी डिस्कस किया था, NCC syllabus has been changed. Okay, since 2019 से नया सिलेबस लागू हो गया है। इन्होंने यूनिट को कंसाइज कर दिया है, ग्रुप अप कर दिया और fcbc के भी सिर्फ 5 ही यूनिट्स बना दी है। लेकिन हम हमारी पूरी सीरीज में टॉपिक वाइज पढ़ेंगे। I will make a sure कि हर एक टॉपिक कवर हो। सो सबसे पहले देखते हैं what is camouflage. इस वीडियो में हम कोशिश करेंगे कि हिंदी और इंग्लिश दोनों में डिस्कस करें। ओके, not even कोशिश करेंगे बट हम करेंगे, क्योंकि मैंने पीपीटीज जो है वो बाइलिंगुअल बनाई हैं। So there is nothing to worry. आप हिंदी मीडियम के स्टूडेंट हो या इंग्लिश मीडियम के, आपको ईजिली चीज़ें समझ में आ जाएंगी। ओके, सबसे पहले शुरू करते हैं what is camouflage. Camouflage वह कला है, यानी it is an art. Okay, जिससे दुश्मन से अपने आप को तथा ट्रूप्स और सामान को छिपा सकते हैं और दुश्मन को अपनी पोजीशन, तादाद तथा इरादे के बारे में धोखा दे सकते हैं। उसे क्या बोलते हैं? Camouflage. Camouflage एक कला है। Camouflage का मतलब होता है जवान बनावटी तरीके से अपना पूरा छिपाव हासिल कर सकता है, यानी it is an art by which we can, जिससे हम क्या कर सकते हैं, we can hide our troops as well as our stuffs or items which we are carrying in our operation or in the war, and can disguise the enemy about our own position, about our strength and about our aim or the motive. Okay, camouflage comes from a French word, एक French word camoufleur, जिसका मतलब होता है to blind or veil. उससे आता है mean to disguise an object in plain sight in order to conceal it from something or someone. कि एक ऑब्जेक्ट की हूबहू शक्ल ही बदल देना जिससे वो प्लेन साइट में कंसील हो जाए, कंसील हो जाए यानी दिखाई देना बंद हो जाए, फ्रॉम समथिंग, किसी चीज से या किसी इंसान से। ओके, किसी एक ऑब्जेक्ट को ऐसा रूपांतर दे देना, be it man, material, weapon, helmet, आप खुद कोई भी चीज है वो ऐसा रूपांतर दे देना जिससे वो कंसील हो जाए ताकि उसको कोई इंसान या कहीं से देख ना सके। That is said to be concealment.
An object loses its three dimensional quality and appears flat. Okay, वो ऑब्जेक्ट अपनी 3D dimension खो देता है और फ्लैट नजर आता है। वो हम डिस्कस करेंगे कैसे। Camouflage is defined as an action of misleading enemy. Action of misleading enemy means, misleading enemy means अपने दुश्मन को भटका देना, अपने दुश्मन को गलत रास्ते पे भेज देना। बाय कंसीलिंग, कंसील यानी किसी चीज को बंद कर देना, किसी चीज को खत्म कर देना। बाय कंसीलिंग और मिसरिप्रेजेंटिंग, या तो उसको बिल्कुल खत्म कर दिया जाए, बिल्कुल बंद कर दिया, या मिसरिप्रेजेंट किया जाए, यानी है कुछ और और दिखाया कुछ और जाए। The identity of own troops, equipment, installation and activities, उसको हम क्या बोलते हैं? Camouflage. Camouflage क्या है? एक ऐसी कला है जिससे दुश्मन से अपने आप को तथा ट्रूप्स और सामान को छिपा सकते हैं और दुश्मन को अपनी पोजीशन, तादाद तथा इरादे के बारे में धोखा दे सकते हैं, या अपना इरादा, अपनी तादाद, अपना मैन एंड मटेरियल दुश्मन से छुपा सकते हैं। उसको क्या बोलते हैं? Camouflage. ओके, बहुत इंपॉर्टेंट है, हर बार हर साल FCBC में पक्का आती ही आती है। Please do remember this definition. English medium में हो तो इंग्लिश वाली और हिंदी मीडियम में तो हिंदी वाली। Camouflage क्या है? ये वो कला है, एक वो आर्ट है जिससे दुश्मन से अपने आप को तथा ट्रूप्स और सामान को छिपा सकते हैं। It is art to disguise own self and our troops as well as our material from enemy and disguise enemy, और दुश्मन को धोखा दे सके, दुश्मन को मिसरिप्रेजेंट कर सके हमारी खुद की तादाद के बारे में, खुद की पोजीशन के बारे में और खुद के इरादे के बारे में। उस कला को क्या बोलते हैं? Camouflage. अब Camouflage की जरूरत क्या है, ये क्वेश्चन भी कई बार आ सकता है। Define the camouflage and what the importance और what the need of camouflage. Operation area में जिंदा रहने के लिए जरूरी है कि जो जवान छुपाओ और दुश्मन की निगाह से बचे रहें। Suppose you are in operation area, आप किसी ऑपरेशन एरिया में हो और दुश्मन को पता है कि आप यहाँ पे हो, then you will lose a surprise. और जो पार्टी सरप्राइज खो देती है वो आधा युद्ध वहीं पे हार जाती है। ओके, ऑपरेशन एरिया में if you have to survive, आपको जिंदा रहना है तो आपको छुपे रहना होगा। ओके, सपोज सर्जिकल स्ट्राइक हुई थी तो पाकिस्तान को पता भी नहीं था कि हमारे स्पेशल फोर्सेस के ऑपरेटिव्स है, स्पेशल फोर्सेस के जो बंदे हैं वो कब पाकिस्तान में घुसे, उन्होंने स्ट्राइक की and they came back. Okay, वो इतने camouflage थे, उन्होंने हर चीज का इतना ख्याल रखा था कि दुश्मन को पता ही नहीं लगा, वो सरप्राइज लूज ही नहीं हुआ। एक बार सरप्राइज लूज हो गया, सपोज मेरे को पता लग गया कि मेरी पार्टी की तरफ XYZ दुश्मन पार्टी आ रही है, तो मैं पहले ही संभल के रहूंगा ना, हर चीज को चौकन्ना रखूंगा। अगर मेरे को नहीं पता है तो मैं अपने डेली रूटीन की तरह चलता रहूंगा, हाँ भाई आज तक कुछ नहीं हुआ, अभी भी शायद कुछ नहीं होगा, एंड अचानक कोई अटैक होगा तो मेरा नुकसान ज्यादा हुआ। इन the same manner जब सरप्राइजिंगली हम किसी भी दुश्मन पार्टी पे अटैक करते हैं तो नुकसान ज्यादा होता है, इसलिए camouflage की सबसे ज्यादा जरूरत है। कई दफा जमीन ऐसी मिलेगी कि बगैर camouflage किए दुश्मन के नजदीक नहीं पहुंच सकते। सपोज ओपन ग्राउंड है, लास्ट वीडियो में हमने डिस्कस भी किया था, पूरा ओपन ग्राउंड है। ओके, इस ओपन ग्राउंड में आप बहुत कम बोल्डर्स हैं, झाड़ियां भी नहीं है, तो आप क्या करोगे, इस तरीके के कपड़े पहन लोगे ताकि जैसा ग्राउंड का कलर है वैसा ही आपका कलर हो जाए हूबहू, और पत्थरों के पीछे छुपते या किसी नाले में लुढ़क लुढ़क के इस तरीके से आप दुश्मन की तरफ जाओगे। कई बार जमीन आपको आड़ नहीं प्रोवाइड कर सकती है, उस टाइम camouflage की बहुत ज्यादा जरूरत होती है, camouflage का इंपॉर्टेंस बढ़ जाता है। आड़ मिलती है तो आड़ आपको एक सेफ्टी प्रोवाइड करती है, लेकिन जब आड़ नहीं होती तो camouflage बहुत बड़ा रोल प्ले करती है। आड़ होती है तब भी camouflage का रोल होता है। जमीन जिस पर हम पोजीशन लेते हैं वह हमेशा छुपाव वाली नहीं मिल सकती, जो अब अभी हम डिस्कस कर रहे थे, इसलिए हम जमीन और हवाई observation से बच सके इसलिए camouflage करना जरूरी होता है। ओके, आने वाली स्लाइड्स में पढ़ेंगे camouflage कैसे करते हैं, क्या होता है, आपको बिल्कुल क्लैरिटी मिलेगी। अगर स्टिल कोई क्वेरी रहती है then comment box is totally open, comment box बिल्कुल ओपन है, या फिर आप मेरे को डायरेक्ट टेक्स्ट कर सकते हो on this number. Okay, camouflage के उसूल, दुश्मन के आंख और कैमरा को धोखा देना। अगर आपने camouflage ऐसा बना दिया, सपोज आप रेगिस्तान में हो कहीं पे और आपने बिल्कुल रेड कलर के झमाझम कपड़े पहन लिए, सर्टेन सी बात आप कितना भी camouflage कर लेना, आप दूर से बिल्कुल दिख जाओगे, वो ठोक देगा आपको। ओके, दुश्मन की आंख या कैमरा यानी उसकी observation से बचना सबसे पहला उसूल कि camouflage ऐसे मैंने जंगल में तो हरा और ब्लैक कलर यूज करना है, रेगिस्तान में हो तो थोड़ा मिट्टी जैसा कलर, बादामी कलर जो होता है उस तरीके का स्टफ यूज करना है। ओके, तो हर एक टेरेन के हिसाब से हमें अलग अलग camouflage के लिए चीजें यूज करनी पड़ती है। क्यों? दुश्मन की आंख और कैमरा को धोखा देना, दुश्मन के पायलट को गलत जगह दिखाकर गलत प्लान बनवाना, यानी आप कहीं से ऐसा शो करवा दीजिए। ओके, सपोज आपने डमी आदमी बना दिए हैं, ओके, कोई बोरा रख के किसी भी तरीके से, ओके, मतलब ऐसा लग रहा है कि वहां पे ट्रूप्स हैं या कोई एक दो बंदे हैं, वो इतनी ज्यादा हरकत कहीं से शो कर रहे हैं, ऐसा लग रहा है कि वहां पे बहुत ज्यादा ट्रूप है। ओके, तो जो एनिमी होगा वो इस तरीके से प्लान करेगा अपनी एयर स्ट्राइक या कोई भी ऑपरेशन होगा, या फिर कोई भी हम suppose what we can say the अटैक होगा जो भी, वो इस तरीके से प्लान करेगा कि हम ज़्यादा से ज़्यादा दुश्मन का विनाश कर सके, ज़्यादा से ज़्यादा दुश्मन को मार सके। तो इस तरीके से आप डिस्गाइज कर सकते हो। ओके, दुश्मन के पेट्रोल और रेकी में डिले करवा सकते हो। ओके, दुश्मन से अपना इरादा छुपा सकते हो camouflage की मदद से। Why things are seen in day light और फुल मून लाइट, इसका अगर मैं शॉर्टकट बताऊं तो वो होता है 7SM। SM आप सब आर्मी विंग के कैडेट्स जानते होंगे, सूबेदार मेजर साहब होते हैं हमारे, ठीक है, इसे आप याद रख सकते हो। देखो चीजें दिन में या मून लाइट जो फुल मून होता है तो कैसे दिखाई देती है, उसकी शेप की वजह से, ओके, उसकी साइन की वजह से, उसकी शैडो की वजह से, उसके सरफेस की वजह से, उसके स्पेसिंग की वजह से कि कितनी कितनी दूर चीजें रखी हैं, स्मोक की वजह से, कहीं से धुआं उठ रहा तो आप तुरंत पता कर लोगे कि वहां पे कोई है। सपोज एक ट्रुप्स की टोली बैठी, उन्होंने खाना बनाया है, स्मोक जैसी ही उठेगी, you can easily identify कि वहां पे कोई है। ओके, साउंड की वजह से कहीं पे भी आवाज होती है आप पता कर लेते हो, मूवमेंट की वजह से मूवमेंट दिखती है। ओके, तो सिमिलर मैनर में हम चीजों को देख सकते हैं। शेप की वजह अगर हम एक एक करके डिस्कस करें, सपोज शेप की वजह से कैसे, सपोज एक फ्लैट ग्राउंड है और ये एक फ्लैट सरफेस है, नीले रंग का मैट बिछा हुआ है, एक इस पे नीले रंग का ना एक छोटा सा पेपर का पीस पड़ा है, सो आपको हार्डली विजिबल होगा, लेकिन उसी के ऊपर एक गोल नीले रंग की गेंद रखी है, you can easily identify, you can easily identify कि वहां पे कुछ रखा है साइन की वजह से। ओके, अंधेरे सपोज रूम में बहुत डार्क है, पूरी प्योर डार्कनेस है, ओके, लेकिन कुछ एक ऑब्जेक्ट्स आप देखोगे, सपोज मिरर, मिरर हमेशा साइन करता रहता है, और कई सारी चीजें होती हैं वो हमेशा थोड़ी थोड़ी साइन करती रहे, तो उस टाइम पे साइन बहुत काम आती है। वेर जो रफ सरफेस होता है उस पर साइनिंग नहीं होती, वो बिल्कुल ब्लैक ही होता है। शैडो, आप कहीं पे छुपे हुए लेकिन सूरज की रोशनी इस प्रकार पड़ रही है कि आपकी शैडो दूर जा रही है, तो आप शैडो से पता लगा सकते हो कि वहां पे कोई है, वहां पे कुछ है। ओके, किसी भी चीज के सरफेस से आप पता लगा सकते हो, वो सरफेस रफ है, स्मूथ है, ओके, नीला है, लाल है, उस तरीके से। स्पेसिंग हमने डिस्कस किया, अगर ऑब्जेक्ट दूर दूर है, स्मोक, साउंड, मूवमेंट हमने डिस्कस कर ही लिए हैं। ये क्वेश्चन भी बहुत आता है, चीजें क्यों दिखाई देती हैं, 7SM इसका रूल है, shape, sign, shadow, surface, space, smoke, sound और मूवमेंट। 7 S होंगे और 1 M होगा। ओके, अब देखते हैं कि रात में चीजें कैसे दिखाई देती हैं। रात में चीजें सिर्फ दो चीजों से दिखाई देती है, एक तो लाइट से, एक साउंड से। ओके, लाइट में हमने जो साइन डिस्कस किया थोड़ा सा उसमें कवर हो जाता है, अदरवाइज अगर कोई चीज रोशनीदार है, ओके, तो हमें दूर से अपने आप विजिबल होगी, और कहीं से अगर आवाज आती है तो हमें तुरंत हमारी सेंसेस को वो आकर्षित करती है, अट्रैक्ट करती है, और हम पता लगा सकते हैं कि वहाँ पे कुछ है। Next is personal and equipment camouflage. Personal camouflage can be done by following methods. इन तरीके से हम पर्सनल camouflage कर सकते हैं। Use of disruptive patterns, clothing and local vegetation, camouflage of face, camouflage of equipment. हम एक एक करके देखते हैं। इस तरीके से हम अपने इक्विपमेंट को, अपने रक्षक को camouflage कर सकते हैं ताकि ना दिखाई दे। ऐसी वर्दियां पहन के आपने देखे होंगे स्नाइपर्स अक्सर ऐसा पहनते हैं, क्योंकि स्नाइपर एक ही जगह पे काफी लंबे टाइम तक रहते हैं, तो वो इस तरीके की ड्रेसेस पहनते हैं। Camouflage ऑफ फेस यानी आप अपने चेहरे को बिल्कुल कंसील कर लेंगे इस तरीके से, तो आप हूबहू हालात में मिल जाएंगे, अलग से साइन नहीं करेगा। जब भी आप चीजों पे डार्क कलर लगा देते हो, रफ कर देते हो, तो उस चीज की साइन खत्म हो जाती है। That's why we use this type of things. Okay, इससे क्या होता है, disruptive patterns of clothing, clothing के डिसरप्टिव पैटर्न से, और लोकल वेजिटेशन की कुछ झाड़ियां लगा ली सर पे। ओके, camouflage ऑफ फेस इस तरीके से, और इक्विपमेंट का हम अभी पढ़ेंगे। ओके, इक्विपमेंट का camouflage किस तरीके से होता है, देखो helmet, use of hessian cloth and use of camouflage net. Camouflage net और हेसिन क्लोथ से हम ऐसे हेलमेट को camouflage कर सकते हैं। Camouflage ऑफ बैकपैक्स, बैकपैक्स इस तरीके से टेरेन के हिसाब से उसी कलर के बैकपैक्स, उसी पैटर्न के बैकपैक्स बन जाते हैं। या backpacks have square outline which is broken by tying thin ropes on packs and branches of local vegetation and stuck in ropes. क्या करते हैं, जो बैकपैक्स में क्या होता है, शार्प लाइन होती है। सपोज अगर ये बैकपैक है तो इसमें शार्प सी लाइन होती है, जहां पे भी चीज शार्प होंगी वो इजीली विजिबल हो जाएंगी। तो हम इसके चारों तरफ रस्सियां बांध देते हैं और इन रस्सियों में छोटी छोटी झाड़ियां लगा देते हैं, लोकल वेजिटेशंस। ओके, जिससे हम डिस्गाइज हो जाते हैं या जिससे दुश्मन डिस्गाइज हो जाता है या हम दिखाई नहीं पड़ते। Okay, camouflage of rifle, rifle के camouflage इस तरीके से आपने कई सारी स्नाइपर की मूवीज में भी देखा होगा। Okay, metal part of rifles are photo phosphate coated and hence shine is reduce. Phosphate का कोट लगा दिया जाता है। Garnish of suitable colour should be wrapped over wooden part, plastic parts to contrast with surrounding. Okay, मतलब जैसा भी आपका सराउंडिंग हो, जैसे इस तरीके के वेपन कहाँ पे जंगल एरियाज में यूज होंगे, ओके, तो वो डिस्गाइज हो जाएंगे, वो दिखाई नहीं देंगे, छुप जाएंगे, कंसील हो जाएंगे। Camouflage of LMG similar manner में, camouflage ऑफ इक्विपमेंट, अपने बिनोकुलर्स को, अपने मैप के केसेस को इस तरीके से camouflage करते हैं।
आपके इसमें क्वेश्चन आ सकता है कि what are the things need to be camouflage before operation. Operation से पहले कौन कौन सी चीजें camouflage करनी चाहिए, camouflage कितने प्रकार का होता है, पर्सनल camouflage और equipment camouflage. Okay, equipment camouflage में किस किस चीज को camouflage करते हैं, राइफल को camouflage कैसे करते हैं, ये सब चीजें आपके क्वेश्चन आ सकते हैं। सो बी रेडी। इसका पीडीएफ भी आपको मिल जाएगा अगर आपको ये नोट्स रिवाइज करने हैं। Please do study. अब पढ़ते हैं concealment क्या है। एक चीज जो बहुत बहुत ज्यादा कंफ्यूजन होता है कैडेट्स को, concealment is a property whereas camouflage is an art to conceal a thing. अब अगर मैं छिपा हुआ हूं तो मैं कंसील्ड हूं, वो मेरी एक विशेषता है, मेरी एक प्रॉपर्टी है। ओके, मैं किस तरीके से, किसकी मदद से छिपा हूं, वो camouflage होता है। Camouflage एक कला है। किस चीज की कला है? चीजों को कंसील करने की कला है। ओके, camouflage एक कला है, किस चीज की? चीजों को कंसील करने की। concealment क्या है? देखभाल को नकारा करना, कि concealment ही concealment है, बनावटी चीजों को कुदरती चीजों में मिलाना concealment है। देखभाल को नकारा करना मतलब जो चीजें बिल्कुल विजिबल हैं उनको डिमिनिश कर देना, उनको खत्म कर देना। ओके, खत्म कर देना इन the sense, suppose कोई भी शाइनी ऑब्जेक्ट है, कोई भी ऑब्जेक्ट मेटल का है, शाइन करता है, तो उसके ऊपर डार्क कलर के पेंट कर देना, तो उससे वो शाइन कम हो जाएगी। सो इस तरीके से देखभाल को नकारा करना। concealment क्या है? अपने आप का छुपाव। वो किससे होता है? Camouflage की मदद से। Okay, if the enemy can see you, he can hit you with fire, so you must be concealed from enemy observation and have cover from enemy fire. अगर दुश्मन आपको देख सकता है तो वो आपके ऊपर फायर कर सकता है, तो आपको हमेशा कंसील्ड रहना चाहिए एनिमी की ऑब्जर्वेशन से। आपको कंसील्ड रहना चाहिए किससे? ताकि दुश्मन आपको देख ना सके, देख नहीं सकेगा तो आप पे फायर नहीं करेगा और आप जिंदा बचे रहोगे। Cover from enemy fire, ताकि आप अपनी एनिमी की फायर से cover में रहें। Okay, when the terrain does not provide natural cover and concealment, you must prepare your cover and use natural and man-made material to camouflage, conceal yourself, your equipment and your position. जब भी आपको कुदरती चीजों से cover ना मिले, concealment ना मिले, ओके, झाड़ियां नहीं है, आप कहीं छुपने के लिए जगह नहीं है, तो क्या करोगे? आप अपने बैकपैक्स में झाड़ियां लगा लोगे, अपने हेलमेट पे झाड़ियां लगा लोगे, ओके, ताकि आप उस टेरेन में घुल मिल जाओ। आप अपने खुद का camouflage आपको तैयार करना पड़ता है युद्ध के मैदान। I hope concealment की डेफिनेशन आपको समझ आ गया। Concealment क्या है? Concealment एक प्रॉपर्टी है। Concealment is a property whereas camouflage in art to conceal things. Okay, you can attain concealment with the help of camouflage.
कुदरती और बनावटी चीजों की मदद से अपने आप को छिपाना ही concealment है। To hide oneself from the observation and fire of enemy with the help of natural and man-made objects is said to be concealment. And किससे, किस उस आर्ट को क्या कहते हैं जिसे concealment अटेन करते हैं? Camouflage. Camouflage एक कला है। What is cover? Cover क्या होता है? आड़ जमीन की उस प्राकृतिक यानी नेचुरल या बनावटी यानी मैनमेड आकृति यानी कोई भी ऑब्जेक्ट से को कहते हैं जो सैनिक को दुश्मन के ऑब्जर्वेशन और उसके फायर से बचाती है, उसे आड़ कहते हैं। आड़ क्या है? एनी नेचुरल और manmade object which can protect us either from the observation of enemy और from the fire of enemy is said to be आड़ और cover. इसके अंतर्गत खाइयां, मकान, दीवार, झाड़ियां आदि आती हैं। अब देखते हैं टाइप्स ऑफ cover क्या है। एक होता है नजर की आड़, यानी जो आपको दुश्मन से छिपा सके। सपोज झाड़ियां हैं, झाड़ियों के पीछे आप छुपे हो तो शायद नहीं दिखोगे, लेकिन झाड़ियों में से अगर गोली आएगी तो वो गोली आपको लग सकती है और वो आपको मार सकती है। इस आड़ में सैनिक केवल शत्रु की नजर से बचने में कोशिश करता है, लेकिन शत्रु की गोली से बचने की संभावनाएं खत्म हो जाती है। यानी आप दुश्मन की गोली से नहीं बच सकते, दुश्मन की नजर से आप बच सकते हो लेकिन दुश्मन की गोली से नहीं बच सकते। ऐसे को क्या कहते हैं? नजरी आड़ या cover फ्रॉम व्यू या cover from observation. Okay, next is गोली की आड़। गोली की आड़ छिपाव हासिल करने वाली वह जगह है जहाँ शत्रु के नजर और फायर दोनों से बचा जा सके। नजरी आड़ में तो जमीन पर कहीं भी खोजी जा सकती है, लेकिन गोली से आड़ की जगह एक सैनिक को तुरंत ढूंढने की आवश्यकता पड़ जाती है। यानी कहने का मतलब क्या है, जो गोली की आड़ है, cover फ्रॉम फायर है, वो हमेशा एक मजबूत चीज के पीछे, किसी दीवार के पीछे, किसी घर में। ओके, आप किसी दीवार के पीछे रह के किसी की दुश्मन की गोली से बच सकते हो। ओके, और दुश्मन की नजर से भी बच सकते हो। जो गोली की आड़ है वो दोनों आड़ प्रोवाइड करती है, कौन सी? नजरी आड़ भी और गोली की आड़ भी। फेयर एज जो नजरी आड़ है वो सिर्फ आपको नजर से छुपा सकती है, गोली से नहीं छुपा सकती। आड़ की क्या विशेषता होनी चाहिए? आड़ की जगह की आकृति ऐसी होनी चाहिए जो आसानी से अपने इर्द गिर्द की जगह से भिन्न न दिखाई दे। अगर आप बहुत यूनिक सी जगह पे कहीं पे छुपे होगे तो आप इजीली टारगेट में आ जाओगे। ओके, आप सपोज चारों तरफ रेगिस्तान है, सिर्फ एक ही पेड़ है और उसी पेड़ के पीछे छुपे हुए हो आप। ओके, आपने किसी सैंड ड्यून्स का या किसी बंकर का यूज नहीं किया तो आप आसानी से पहचान में आ जाओगे। तो इस तरीके से आपकी जो आड़ है वो ऐसी नहीं होनी चाहिए जो अलग थलग ना हो। ओके, सपोज जंगल है, सिर्फ एक ही झोपड़ी है पूरे जंगल में, आजू बाजू के 100-200 मीटर में, और वहीं पे आप छुप गए तो दुश्मन सबसे पहले जब उसको आप दाएं बाएं नहीं मिलोगे तो वो झोपड़ी पे ही फायर करेगा। ओके, तो ऐसी आड़ ना हो, अगर जंगल में हो तो किसी पेड़ के किनारे, किन्हीं झाड़ियों के पीछे आड़ लेना अच्छा होता है। आड़ के पास पहुंचने में छिपाव हो, इसमें आने जाने के रास्ते सुरक्षित होने चाहिए। आड़ ऐसा हो जिसमें जवान ज्यादा देर तक रुक सके। ओके, अब कहीं आप ऐसी जगह पे खड़े हो कि आप पंजे पंजे पे खड़े हो, आप ज्यादा देर नहीं रुक पाओगे, आपको कहीं बिल्कुल पतला सा हो गया, सांस रोक के खड़ा होना पड़ रहा, आप ज्यादा देर तक नहीं रुक पाओगे, ऐसी आड़ ना हो। इसमें हथियार का इस्तेमाल आसानी से किया जा सके। अब दूर दूर तक आप किसी घर में बहुत एक गहरे से कोने में जाके छिप गए हो तो वहां पे क्या फायदा आपका, ना आप फायर कर सकते ना आपको पता लगेगा दुश्मन मेरे आस पास है या मेरे साथी कहाँ है। ठीक है, तो ऐसी आड़ ना हो जिसमें हथियार का इस्तेमाल ही ना किया जा सके। आड़ से शत्रु की गतिविधियां आसानी से देखी जा सके, ऐसी आड़ हो जहां से आप अपने एनिमी को देख सको कि वो आपकी ओर आ तो नहीं रहा है। ये कुछ एक पॉइंट्स हैं जैसे कि हमने लास्ट में भी डिस्कस किया था, लास्ट हमारे नोट्स की वीडियो में भी डिस्कस किया था। ये कुछ एक चीजें हैं, आपको युद्ध के मैदान में कभी भी परफेक्ट आड़ नहीं मिलेगी, कोई आड़ ऐसी नहीं मिलेगी कि जहाँ पे रास्ते मतलब आना जाना बिल्कुल सेफ हो, ओके, आप अच्छे से वेपन को भी यूज कर सको, आप अच्छे से दुश्मन को भी, नहीं, ऐसी कोई भी आड़ नहीं मिल सकती है। हर जगह कुछ चीजें होती हैं, कुछ चीजें एब्सेंट होती हैं। ओके, ऑपरेशंस कभी भी परफेक्ट नहीं होते हैं, सिचुएशंस कभी भी परफेक्ट नहीं होती हैं। एक अच्छे आड़ में ये कुछ पॉइंट्स हैं जो एक अच्छे आड़ में होने चाहिए, लेकिन ऑपरेशन के दौरान सभी खूबियों वाला आड़ नहीं मिलता है। Dos and don't for observing from cover. जब भी आप cover से अपने दुश्मन को देखो तो इन चीजों का ध्यान रखना चाहिए। लुक थ्रू और अराउंड the cover. Suppose आप एक इस दीवार के पीछे छिपे हो, या तो आप यहाँ से देखो या इसके अंदर कोई छेद है छोटा सा उसमें से देखो। अगर आप इसके ऊपर से देखोगे तो बिल्कुल इजीली ऑब्जर्व हो जाओगे और आप मारे जाओगे। Okay, avoid breaking a straight line. Skyline या light colour background is the worst background as the object against it, it will be found out because of the contrasting background and shape. You must always avoid skyline for observation and movement. आप ऐसी जगह पे नहीं हो जहां पे आपके पीछे स्काईलाइन हो या पूरा आसमान। सपोज एक पहाड़ी की चोटी पे खड़े होके नहीं देखना है, आप पहाड़ी की चोटी पे खड़े हो गए तो पीछे आसमान दिखाई देगा आपके दुश्मन को और आप आसानी से पहचाने जाओ। तो किसी भी सपोज किसी दीवार है, किसी मकान की छत पे चढ़ के नहीं देखना है। अगर आपको छत पे चढ़ना पड़ गया तो वहां पे लेट जाइए और किसी छेद से या बिल्कुल किसी किनारे से दुश्मन को देखिए, ऑब्जर्व करिए। Okay, पीछे स्काई लाइन ना हो, the first and foremost thing is isolated cover is dangerous. हमने अभी बात की, आपकी आड़ बहुत यूनिक या अकेली सी ना हो, ठीक है। Eye catches isolated cover easily, specially if there is any movement near it. जैसे ही किसी भी यूनिक सी या किसी अकेली जगह के आजू बाजू मूवमेंट दिखाई देगी तो आप वहां पे मारे जा सकते हो। Okay, use shadow of any big thing, building और ग्रुप्स। बड़ी बड़ी बिल्डिंग है या किसी जंगल, किसी पेड़ों का ग्रुप है कहीं पे, तो उनकी शैडो में मूवमेंट करिए। शैडो में मूवमेंट करने से क्या होगा, आपकी खुद की शैडो नहीं बनेगी और आप छिपे रहोगे। Make sure of your shadow, आपकी खुद की शैडो का ध्यान रखना आपको। ए रफ, डार्क और इरेगुलर बैकग्राउंड, एक रफ, डार्क और irregular background which matches your clothing provides considerable cover for movement. Use clothes which blend with terrain and surrounding as this would provide natural camouflage. इसीलिए फौजियों की वर्दी इस तरीके की होती है कि वो जंगल में या किसी खुले मैदान में अगर मूवमेंट करते हैं तो आसानी से ना दिख सके। एक रफ, डार्क और इरेगुलर बैकग्राउंड जिससे आपके कपड़ों का रंग मैच होता हो, ऐसी जगह से मूव करिए ताकि आपकी जो हरकत है वो दुश्मन ना देख सके आसानी से। Cross gaps as a body of troops at irregular intervals and on the doubles. जब भी आपको कोई चीज पार करनी है तो दो के ग्रुप में पार करिए और इरेगुलर में, ऐसा नहीं कि एक आ गया फिर तुरंत दो, दूसरा आ गया फिर तुरंत तीसरा, पैटर्न फॉलो नहीं करिए। अगर आप किसी ऑपरेशन में जा रहे हो तो जाइए अलग रास्ते से, आइए अलग रास्ते से। अगर अगले ही दिन या कुछ टाइम बाद फिर से ऑपरेशन, तो कोशिश करिए किसी दूसरे रास्ते से जाया जाए और किसी और तीसरे रास्ते से आया जाए। ओके, जब भी आप एक पर्टिकुलर पैटर्न फॉलो करते हो तो आप अटैक के प्रोन हो जाते हो। Okay, so conclusion, please spelling का थोड़ा सा गलत हो गई है। पुराने समय में कहा जाता था कि अगर वो देखा जा सकता है तो उसे मारा जा सकता है, अगर मारा जा सकता है तो उसे खत्म भी किया जा सकता है। If you can see it you can hit it, if you can hit it you can kill it. लेकिन आज का आधुनिक युद्ध काल में क्या कहा जाता है, अगर वो देखा जा सकता है तो उसे खत्म किया जा सकता है, क्योंकि वेपन इतने एडवांस हो गए हैं। Once you are seen means you are over, आप खत्म। आपको गोली की आवाज बाद में सुनाई देगी, उससे पहले गोली आपको लग गई हो। ओके, सो camouflage बहुत जरूरी है। camouflage की कला एक सैनिक को दो प्रकार का सैनिक बनाती है, एक अच्छा सैनिक और एक शहीद सैनिक। अगर आपको camouflage आता है तो या तो आप एक बहुत अच्छे सैनिक बनोगे, अगर आपको camouflage नहीं आता है तो आप एक शहीद सैनिक बन सकते हो। I hope चीजें आपको क्लियर हुई होंगी।
पूरा का पूरा लेक्चर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, प्लीज़ मेक श्योर आप इसको अच्छे से देखें। मैं इसका पीडीएफ प्रोवाइड कर दूंगा, आप इन लेक्चर्स को 2x speed पे लगा के भी देख सकते हो 2-3 बार, तो इससे आपको रिवाइज करने में आसानी होगी। ओके, प्लीज़ मेक श्योर अगर स्टिल आपको कोई क्वेरी है then let me know in comment box. Please make sure to revise it again and again. Okay, इनके नोट्स बना लीजिए या इस पीपीटी को ही अपने आप रिवाइज कर लीजिए, जैसे भी आपको पढ़ना पसंद है वैसे पढ़िए। अगर स्टिल कोई क्वेश्चन है, कहीं पे डाउट आता है, then let me know in comment box. Thank you, जय हिंद।